Hello friends, welcome you to my channel Ananya ladies tailor में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आप सबको कली वाली kurti बताने जा रही हूँ। तो बहुत ही सुंदर kurti है। तो मेरा ये दो मीटर का कपड़ा है। ये मैंने दो मीटर का कपड़ा लिया हुआ है kurti का। डेढ़ मीटर हमने कुर पैंट पलाजो बनाने के लिए भी कपड़ा लिया हुआ है। इस तरह से हमें फोल्ड कर लेना है और इस तरह से हमें मोड़ लेना है। तो ये मेरा चार फोल्ड हो गया। तो ये देखिए, इस तरह से हमें रखना है। अब हमें यहाँ ऊपर से लेके कमर तक का निशान हमें पंद्रह इंच रखना है। तो ये मैंने निशान लगा के कट कर लेना है। ये मैंने कट कर लिया। ये मेरा चार फोल्ड का है। देखिए ये ये मेरा चार फोल्ड हुआ। अब हमें यहाँ से निशान लगे। मेरा शोल्डर है, शोल्डर हमने सात इंच, ये मेरा आर्मोल है साढ़े छः इंच। तो आर्मोल हमें साढ़े छः इंच रखना है, शोल्डर हमें सात इंच। ये चेस्ट है, चेस्ट के लिए हमने नौ इंच रखा है। तो चेस्ट हम अपने मेजरमेंट के हिसाब से रखेंगे, आप अपने हिसाब से रखिए। कमर हमें आठ इंच रखना है। यहाँ से हमें ये ड्रॉ कर लेना है। इस तरह से हमें ड्रॉ कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़ा ये मेरा कटिंग होएगा। यहाँ से हमें डेढ़ इंच डेढ़ इंच का हमें लगाकर निशान राउंड शेप कर लेना है। तो ये मैंने राउंड शेप कर लिया है। यहाँ से हमें सीधी ड्रा लाइन कर लेनी है। यह मेरा गले का निशान है, तो गला हमें साढ़े तीन इंच रखना है, बोट नेक बनाना है। गहराई भी हमें चार इंच रखनी है। इस तरह से हमें बनाकर हमें राउंड शेप दे देना है। तो ये मैं निशान लगा ली हूँ। अब हमें नीचे का घेर बनाना है। तो देखिए इस तरह से हमें कपड़े मोड़ने हैं। इस तरह से इस दोनों कपड़े को, दोनों कोनों को मिलाकर इस तरह से दो फोल्ड कर लेना। तो इस तरह से मेरा बचा हुआ जो कपड़ा था इस तरह से कर, यहाँ से हमें दो पार्ट में अलग कर लेना है। तो यहाँ से बीच से हमें कट कर लेना है। एक निशान कैंची से हमें ये कट कर लिया। ये मेरा दो पार्ट हो गया। तो ये देखिए इस तरह से दो पार्ट हो गया। तो हमें अब निशान लगाना है, कली बनानी है। तो कली कैसे बनी, पहले हमें ऊपर का हिस्सा को मैंने जो निशान ड्रॉ किया था उसे कट कर लेना था। ये मैंने कट कर लिया। यहाँ से हमें चार इंच निशान लगानी है, चार इंच पे, और यहाँ से पाँच। तो ये पाँच इंच का ये मेरा निशान हो गया। तो ये हमें कट कर लेना है।
इसी के अकॉर्डिंग मुझे घेर बनानी है। तो इस तरह से देखिए हमें ये बंद साइड है, इस साइड हमारा खुला साइड है। तो अब निशान लगाना है। देखिए पहले हम क्या करते हैं, ये जो मैंने निशान लगाया था तो यहाँ से देखिए जो मैंने एक चार इंच पे निशान, तो ये चार इंच है, तो यहाँ से हमें चार इंच रख लेना है। तो एक चार इंच पे यहाँ पे मैंने एक निशान लगा लिया इस तरफ से, और ये साइड का भी नाप लेना है। तो यहाँ से देखिए ये हमारा छः इंच है। तो इस यहाँ इस तरफ हमने चार लगाया है, इस इस तरफ मतलब जिस तरफ खुले साइड तरफ, ये मेरा खुले साइड की तरफ है, तो मैंने छः इंच पे निशान लगा लिया। तो कली मेरा इस तरह से बनेगा। तो यहाँ से हमें सीधा लाइन करके ड्रा करके कट कर लेना है। इस तरह से हमें निशान लगाकर इसी लाइन पे हमें कट कर लेना है। देखिए हम ये कट कर रहे हैं तो इस तरह से हमें कट कर लिया। ये मेरा आगे का साइड हुआ, मैंने पीछे का साइड कट किया था तो आगे का साइड मैं कट करूँगी। तो उसी तरह से पीछे के साइड जिससे मैंने कट किया था उसी साइड आगे का भी कट होगा, बस थोड़ा सा हमें इसमें निशान, ये मैंने आगे का साइड लिया हुआ है तो हमें मैंने उल्टा कर लिया है। तो यहाँ मुझे गले का निशान लगा, गले का निशान मैंने जो बैक साइड लगाया था वही हमें आगे का लगाना है। तो चार इंच हमें गहराई रखनी है, साढ़े तीन इंच चौड़ाई। तो ये राउंड शेप मैंने कर लिया। इस तरह से ये हमें लाइन सीधा ड्रा कर लेना है, यहाँ से यहाँ तक इस तरह से। तो ये मैंने इस तरह से ड्रा लाइन कर लिया है। तो हमें अब देखिए कली बनानी है। कली इसी तरह से बनाना है जिस तरह से मैंने बैक साइड बनाया था। तो चार इंच हमें ये रखना है, वन साइड तरफ चार इंच, खुले साइड हमें छः इंच। बिल्कुल जैसे मैंने पीछे के साइड से कली निकाली थी ऐसे आगे के साइड भी कली निकाल ली है। तो इसे हमें कट कर निकाल लेना है, इसी तरह से हमें कट कर लेना है। तो देखिए ये मैंने कट कर लिया है। तो हम जॉइंट कैसे करेंगे ये बताते हैं। ये बीच का है हमारा, जो मैंने चार खोलने पे हमारा आठ इंच आता है। इस तरह से ये पतली वाली कली है, ये चौड़ी वाली। तो इस तरह से हमें जोड़ना है। देखिए ऐसे दोनों साइड बीच में मुझे चौड़ी वाली कली रखनी है और ये मुझे पहले प्लेट लेना है।
ये चौड़ी प्लेट है, ये पतली तो दोनों साइड से पतली लगानी है और बीच का चौड़ी तो दोनों को इस तरह से सिल लेना है। ये जो मैंने आगे का पार्ट में जो निशान मारा था, इसे हमें कट कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमें निकाल लेना है। तो हम डिज़ाइनिंग, डिजाइनर kurti बनाएँगे तो इस तरह से देखिए ऐसे मैंने ये निकाल लिया। तो देखिए जोड़ना क्या है, कैसे है। तो ये जो पतली वाली फ्रिल थी, ये देखिए ऐसे जो पतली वाली कली थी, ये मुझे इसमें जोड़ लेना है और बाकी हमें इस तरह ज्वाइन करके इस वाले चौड़े वाले में जोड़ लेना है। इस तरह से ये चौड़ा वाला हुआ और साइड में हमें पतली वाली जोड़ लेनी है कली। ऐसे रख कर इस तरह से हमें जोड़ना है। देखिए अभी हम आप सबको सिलाई बता रहे हैं। इस तरह से पहले हमें जोड़ लेना है, फिर हमें गले कट करनी है। तो पहले हम प्लाजो कट कर लेते हैं। तो ये मैंने डेढ़ मीटर प्लाजो के लिए लिया हुआ है। सिंपल सा प्लाजो मेरा बनेगा। Kurti के पहनने के लिए सिंपल प्लाजो। डेढ़ मीटर में मेरा अरज भी अच्छा है तो इसलिए डेढ़ मीटर में अच्छे से हो जाएगा। तो ये मैंने लंबाई रखा है अपने मेजरमेंट के हिसाब से। मैंने फोर्टी इंच लंबाई रखी है, दो इंच हमें कमर की लास्टिक डालने के लिए छोड़ना है। तो ये इस तरह से मैंने लाइन ड्रा कर लिया सीधा, दो इंच ऊपर हमें रख लेना है। बहुत ही सिंपल प्लाजो है तो आप सब अपने हिसाब से ही रखिए। तो यहाँ से हमें आसन का नाप रखना है तो आसन हमें चौदह इंच रखनी है यहाँ से। तो ये मैंने चौदह इंच आसन रखी है, दो इंच मुझे लास्टिक ले के चौदह इंच रखना है। तो यहाँ से दो इंच पे भी निशान लगा लेना है। तो ये सीधी लाइन हमें ड्रा करके एक इस तरह से सीधी कर लिया मैंने। यहाँ थोड़ा सा कमर का नाप लेना है, कमर हमने तेरह इंच रखा है। ये ऐसे राउंड शेप कर देना है। बिल्कुल सीधी कटिंग करनी है, कोई वो नहीं है। यहाँ से हमें मोहरी रखनी है, मोहरी हम तेरह इंच रखे हैं। तो यहाँ से हमें लाइन सीधा ड्रॉ कर लेना है और कट कर लेना है। इस तरह से लाइन ड्रॉ करो और यहाँ से कट कर निकाल लेना। बिल्कुल सीधी कटिंग है प्लाजो की, बहुत आसान है, आप सब बहुत आसानी से बना लेंगे। तो ये मुझे अब आसन कट कर लेना है।
ये मैंने आसन यहाँ से कट कर लिया। ये दो इंच जो मैंने इलास्टिक के लिए लगाया था, यह ऊपर से ही इसी में हमें इलास्टिक के लिए कट कर लेना है। अलग से हमें नहीं पट्टी जोड़नी है, इसी से हमें आसन भी हो जाएगा। तो इस तरह देखिए ये हो गया, इस तरह से, इस तरह से आएगा। तो अब हम सिलाई बताने जा रहे हैं आप सबको। देखिए पहले मोहरी से ही आधा इंच छोड़कर सिलाई कर लेनी, बिल्कुल सीधी सिलाई जाना है। तो ये सीधी सिलाई करते जाना है पूरे में, दोनों मोहरी इसी तरह से हमें सिलाई कर लेनी है आधा इंच छोड़कर। ये दोनों मोहरी मेरी सिलाई हो गई है। अब हमें जॉइंट करना है। देखिए ये मोहरी सिल के तैयार हो गया। तो देखिए किस तरह से हमें जॉइंट करना है। ये बीच का जो सिलाई था मेरा, ये बीच का है, ये दोनों बीच के सिलाई इस तरह से मिलाइए और यहाँ से पूरे कपड़े को मिलाते हुए सिलाई कर लेना है। बिल्कुल सीधी सिलाई करनी है। ये प्लाजो बहुत आसानी से बन जाएगा। इस तरह से ये सिलाई हमें यहाँ से मिलाना है और सीधे सिलते जाना है। तो ये देखिए मैं इस तरह से पूरे में सिलाई कर लेना है। बिल्कुल सीधी सिलाई थी तो ये मैंने डबल सिलाई भी मार लेती हूँ। तो मेरा ये डबल सिलाई भी हो गया। ये मैंने डबल सिलाई भी कर लिया। अब देखिए इस तरह से मेरा बन गया है। मोहरी ये है हमारा, बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। अब हमें यहाँ से इलास्टिक डालने के लिए बनाना है। तो यहाँ से मैंने इस तरह से मोड़ना है। डेढ़ इंच तक का हमें रखना है इलास्टिक डालने के लिए। तो इस तरह से हमें सिलाई कर लेनी है। इस तरह से मोड़ते जाइए। डेढ़ इंच का हमें गैपिंग करके सिल देना है। इस तरह से बराबर सिलाई, बिल्कुल बराबर सिलाई हमें कर लेना है। यह देखिए हम पूरी बराबर सिलाई करते जा रहे हैं। इसमें हम इलास्टिक डालेंगे तो इसलिए मुझे इतनी चौड़ी रखनी है। तो यहाँ से हमने एक इंच, डेढ़ इंच का होल छोड़ दिया है। यहाँ से हमें इलास्टिक डालनी है। तो ये देखिए बनकर तैयार हो गया। यहाँ से हमें इलास्टिक डालना है। तो मैंने इलास्टिक ये एक इंच चौड़ी इलास्टिक ली है और लंबाई हमारी चौबीस इंच है। तो यहाँ से सिफ्टी पिन से हमें सिफ्टी पिन से हमें पूरे में इस तरह से करके इलास्टिक को पूरे में कर लेना है।
इस तरह से हमने पूरे में इलास्टिक कर लिया। तो पहले हमें यहाँ से दोनों ओरी को बना के इस तरह से पूरे बीचों बीच कर लेना है पूरे में। तो देखिए हम पूरे बीच में कर लिए, ये इलास्टिक को हमें बीच से सिलाई कर देनी है। ये मैंने सिल लिया। इस तरह से बीचों बीच कर लेने हैं पूरे में। करने के बाद जो मैंने ये छोड़ा था इलास्टिक डालने के लिए, इसको भी सिलाई कर लेनी है। ये सिल लिया मैंने, तो ये मेरी सिलाई हो गई। अब बीच से हमें एक सिलाई मारनी है, तो हमें किस तरह सिलाई करना है, देखिए इस तरह से हमें पकड़ना है, ऐसे आगे की साइड भी खींचना है, पीछे की साइड भी, तो मेरा बेल्ट बिल्कुल अच्छा से तैयार हो जाएगा। इस तरह से बीच का लाइन खींचते जाना है। इस तरह से देखिए कितना अच्छा से बन गया। तो देखिए ये मेरा इलास्टिक बन के तैयार हो गया। ये इस तरह से आएगा, बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो ये मेरा प्लाजो बनकर तैयार हो गया है पूरी। इस तरह से मेरा ये सिंपल पलाजो बनकर तैयार हो गया। अब हमें kurti बनानी है। तो kurti के लिए पहले मैंने कली सारी कली ये मैंने जोड़ लिया है। दोनों साइड से पतली वाली कली जोड़ी है और ये दोनों साइड से मैंने पतली और बीच का चौड़ी। इसमें हमने ये ऊपर का साइड भी, भी बना लिया है। यहाँ से जो प्लेट मैंने दो प्लेट लगाए थे निशान, तो दोनों प्लेट को भी निशान मैंने मार लिया, सिलाई कर ली। तो अब हमें जोड़ना है। ये मेरा पीछे का साइड है, पीछे का साइड बिल्कुल सीधा है, तो इस तरह से हमें जोड़ लेना है। यहाँ से इस तरह से करके सिलाई कर लेनी है। इस तरह से पूरी सीधी सिलाई कर लेनी है। तो मेरा पीछे का हो गया, अब मुझे आगे का बताना है। तो ये देखिए मेरा आगे का साइड है, तो मैंने इसमें एक प्लेट जोड़ा हुआ है, यानी एक कली मैंने जोड़ी है, दूसरी कली हमें दूसरे साइड जोड़ना है। तो देखिए कैसे जोड़ना है। तो ये मेरा जो आगे का निशान कट हुआ था, तो पहले इस तरह से हमें रख लेना है। इस तरह से रख कर हमें यहाँ से यहाँ तक सिलाई इसमें भी लगा लेनी। ये मेरी जो पतली वाली कली थी, तो इस तरह से पहले इसमें सिलाई लगानी है। इस तरह से पहले हम आप सबको बताते हैं किस तरह से करना है। तो पिन अप कर लेते हैं पहले।
ये हो गया मेरा इस साइड का, ये मैंने बीच से सिलाई कर लिया था। तो दो कली मुझे उस साइड जोड़नी है, पत्ती वाली कली एक इस साइड जोड़नी है, हमें डिजाइनर बनानी है। तो इस तरह से हमें ये गोल्डन कपड़ा लेना है। यहाँ से इस तरह से पूरे में सिलाई करके इस तरह से हमें पलट लेना है। तो देखिए मेरा सिलाई हो गया। तो मैंने जो पहले कली कट की थी तो उसको सिलाई कर लिया। तो इस तरह से देखिए आएगा। तो इस तरह से पूरे में हमको रखना है, इस पहले से देख लेना है हमारा बराबर है। तो इस तरह से रखना है, इस तरह से सिलाई करना है। तो आप गोल्डन पट्टी भी लगा सकते हैं, ऐसे भी सिल सकते हैं। तो हम गोल्डन पट्टी लगाएंगे। तो पहले ये गोल्डन पट्टी हम देखिए, पतली पट्टी एक इंच की गोल्डन पट्टी कट की हुई है ये। तो सिलाई करनी, दो पट्टी हमने गोल्डन कट की हुई है। तो इस तरह से सिल के पलट लेना है। दोनों साइड इसी तरह से हमें सिलाई करके पलटना है। इस तरह से देखिए गोल्डन पट्टी हमने पलाजो का बचा हुआ गोल्डन पट्टी है वही लिया हुआ है। तो देखिए ये मैंने सिलाई कर रही हूँ। तो एक सिलाई मैंने कर लिया है। तो इस सिलाई को हमें दाबना है। तो इस तरह से ऊपर के साइड सिलाई कर ले रहे हैं। इस तरह पूरे में ऊपर के साइड सिलाई एक सिलाई मार लेनी है। तो इस तरह से सिलाई मैंने कर लिया। तो ये देखिए इस तरह से आएगा। तो सीधे के साइड से हमें इस तरह से ऐसे रख कर पूरे में सिलाई कर लेनी है। इस पे हम बटन लगाएंगे तो बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लगेगी kurti की। ये kurti बहुत ही सुंदर बनकर तैयार हो जाएगी। दो मीटर में हमने ये kurti बनाया है, बहुत ही अच्छी kurti बनी है। तो देखिए इस तरह से बनाइए। फ्रेंड अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि कैसी लगी kurti आप सबको। तो इस तरह से मैंने दोनों में पट्टी लगा लिया है। देखिए इस साइड से पट्टी मेरा हो गया, अब दूसरे साइड का भी पट्टी है। तो इसी तरह से हमें दूसरे साइड का भी पट्टी तैयार करना है। इस तरह से सिलाई हमें इसलिए मारना है ताकि फिनिशिंग मेरी अच्छी से आए। तो ये देखिए दोनों पट्टी हो गई। तो पहले हम निशान लगाते हैं कहाँ तक हमें खोलना है। तो ये मैं इक्कीस इंच पे निशान लगाती हूँ, इक्कीस इंच, ट्वेंटी वन इंच। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी इंच का निशान लगा लिया। अब इस पे सिलाई मारनी है।
देखिए इस तरह से ऊपर के साइड रख दीजिए और इसे नीचे का गोल्डन कपड़े के ऊपर ही चलाना है। तो जहाँ तक मैंने चौक का निशान लगाया है, वहाँ तक हमें सिलाई कर लेनी है। ये यहाँ तक। ट्वेंटी वन इंच तक हमने यहाँ पर निशान लगाया था तो यहाँ से हमें पक्का कर लेना है। इस तरह से पक्का कर लिया मैंने। तो सुई घुमाते हुए मशीन के पीछे साइड से हमें सीधा कर लेना है और सीधी सिलाई एक और लगा लेनी है, डबल सिलाई कर लेना है हमें। तो यहाँ से मैंने ये डबल सिलाई कर लिया। यहाँ से कट कर लेना हमें। ये कट करने के बाद हमें यहाँ से सिलाई सीधी करनी है। तो ये देखिए, ये कट किया था मैंने और यहाँ से नीचे के साइड से हमें वो गोल्डन कपड़ा को अंदर कर लेना है, इस तरह से ऐसे। देखिए, इस तरह से अंदर गोल्डन कपड़ा कर लिया हमें। एक साइड से हमें गोल्डन कपड़े को देख, दिखाना है, एक साइड से अंदर कर देना है। तो ये देखिए, यहाँ से देखिए, इस तरह से ऐसे करिए, यहाँ से घुमा कर पक्का कर लीजिए। ये मेरा आगे का हिस्सा भी बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए, इस तरह से आएगा। बहुत ही सुंदर kurti बनकर तैयार होएगी। यहाँ पे हम बटन लगाएंगे। तो ये पहले हम गला कट करते हैं, तो हमें पहले बराबर का निशान रख लेना है। बिल्कुल बराबर रख लिया मैंने। यहाँ से हमें अपना गले का शेप देना है। बोर्ड नेक बनाना है तो हमने चार इंच का बोर्ड नेक लगाया था, तो ये मैंने कट कर लिया। ये देखिए इस तरह से। अब हमें अरेबी पट्टी लेनी है पतली, और इसे सिलाई करके पतली ही पट्टी का हमें गले का बना लेना है। इस तरह से हमें गले को रखना है अरेबी पट्टी को, और यहाँ से सिलाई लगा लेनी है पूरे गले में। ये मेरा गला बन गया। तो देखिए कैसे हमें पलटना है। तो यहाँ हमें कट का छोटा छोटा कट निशान लगाना है, हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए और कट लगा लेनी है। देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया और इस तरह से सिलाई कपड़े को अंदर करते हुए एक ऊपर से सिलाई कर लेनी है।
इसी तरह हमें पीछे भी राउंड शेप करके कट कर लेना है और गले को बनाना है। तो बोर्ड नेक में हमें छोटा ही गला बनाना है तो चार इंच का हमने निशान लगाया था, वही कट करना है। तो ये मैंने कट कर लिया। जिस तरह मैंने आगे का हिस्सा बनाया था गले का, उस तरह मैं बैक साइड भी बना लेना है। तो ये मैंने बना लिया है। तो ये अब हमें शोल्डर जोड़ना है। तो देखिए ये दोनों शोल्डर हमें इस तरह से मिलाकर यहाँ से इस तरह से ऐसे रखना है, यहाँ से इसे शोल्डर को जोड़ लेना है। इसी तरह हमें दोनों शोल्डर जोड़ लेने हैं। ये तो मैंने दोनों शोल्डर जोड़ लिया है। तो देखिए मेरा इस तरह से बना के सुई से हमें बना लेना है गले को। तो ये, ये मेरा आर्मोल है। तो आर्मोल में हमें पाइपिंग बनानी है। तो अब आर्मोल बन में बनाने के लिए हमें पाइपिंग गोल्डन कलर की लेने तो हमें गोल्डन कपड़ा लेना है। इस तरह से गोल्डन कपड़ा लिया है मैंने, अरेबी कट कड़ी है, इसमें लगा के जोड़ लेना है। तो यहाँ से देखिए हम सिलाई कर रहे हैं। तो इसी तरह से हमें सीधे सिलाई करनी है। अरेबी पट्टी है तो हमें खींच कर लगाना है ताकि हमारी गोली पाइपिंग बने बहुत सुंदर सी। तो इसी तरह से दोनों साइड हमें अरेबी पट्टी को लगा के पाइपिंग बनानी है। तो ये मेरा एक साइड का लग गया है तो हम पाइपिंग बता रहे हैं किस तरह से लगाना है। तो देखिए इसे यहाँ से इस तरह से पकड़िए, अंदर के साइड कपड़ा करिए, यहाँ बारीक मशीन चला दीजिए। इस तरह से करते जाना है। देखिए इस तरह से हम कर रहे हैं। तो ये मेरा पाइपिंग गोली बन जाएगी। दोनों आर्मोल हमें इसी तरह से गोल्डन पाइपिंग से बना के तैयार कर लेना है। देखिए इसी बिल्कुल बारीक सिलाई करनी है तो गोली पाइपिंग बनेगी। तो देखिए फ्रेंड्स मेरा एक आर्मोल तैयार हो गया एक साइड का। इस तरह से, इसी तरह से हमें दोनों साइड, इस साइड का भी आर्मोल बनाकर तैयार करना। तो ये हो गया है। तो देखिए बनाकर मैंने तैयार किया। अब हमें फिटिंग नाप देनी है। तो फिटिंग नाप के लिए पहले हमें बराबर कर लेना है पूरे तरफ दोनों साइड से। तो ये देखिए इस तरह से आएगा। तो अब हम फिटिंग नाप देते हैं। तो हमने 18 इंच पे अपना चेस्ट रखा हुआ 18 इंच पे, यहाँ पे मैंने 18 इंच पे निशान लगा लिया। और कमर रखनी है हमें, कमर हमने 15 इंच पे रख लिया। तो यहाँ पे देखिए मैं 15 इंच पे अपना निशान बस यहाँ से यहाँ तक ड्रा करना है, इस तरह से इसे मिला देना है।
अब हमें सिलाई करनी है तो यहाँ से देखिए आर्मोल से हमें पक्की सिलाई करनी है और बाकी सीधा सिलाई करना है। तो यहाँ से देखिए हमें इस तरह से सिलते जाना है हमें। बिल्कुल सीधा करके हमें बराबर करते हुए कपड़े सिल लेना है। इस तरह से हमें बराबर करना है कपड़ा और सिल लेना है। यहाँ तक देखिए, यहाँ तक हमने पूरा बराबर कर लिया कपड़ा, यहाँ तक हमारी सिलाई होगी। इसी तरह से हमें दोनों साइड से सिलाई कर ली है। तो ये देखिए मैंने जो निशान लगाया था, ये मेरा फिटिंग नाप है। आप अपने हिसाब से मेजरमेंट रखिए। तो यहाँ से देखिए मैंने छत्तीस इंच का मेजरमेंट बताया हुआ है। आप अपने हिसाब से रख लीजिए मेजरमेंट। तो यहाँ से पक्का कीजिए और पूरे में सिलाई कर लीजिए। तो ये फ्राक kurti बहुत ही सुंदर बनकर तैयार होएगी। I hope आप सबको मेरी डिज़ाइन बहुत पसंद आई होगी मेरी kurti. तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये नीचे के साइड हमें मोड़ कर सिलाई करनी है। तो ये हमारे थोड़ा छोटे बड़े कपड़े आए हैं, तो इस तरह से हमें पकड़ के ये यहाँ से इस तरह से पकड़ के मिलाना है और छाट देना है कपड़ा। ये मैंने कट कर लिया जो हमारे एक्स्ट्रा कपड़े थे। अब हमें यहाँ इस कोन से इस कोन पर सिलाई मारनी है। तो मैंने ये सारे कपड़े बराबर कर लिए। यहाँ भी थोड़ा सा हमारा बड़ा कपड़ा है तो हमें ऐसे बराबर कर लेना है। अब देखिए इस कोन से हमें कोन तक मिला, एक इंच तक हमें मोड़ कर सिलाई कर लेनी है नीचे इस तरह से। तो फ्रेंड्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आप सबको मेरी वीडियो सबसे पहले आप सबको पहुंचे। ये देखिए मेरी kurti कितनी सुंदर बनकर तैयार हो गई। ये मैंने दो मीटर में kurti बनाई हुई है, तो कली वाली kurti दो मीटर में बनाई, ये डेढ़ मीटर में पलाजो बनाया। बहुत ही सुंदर पलाजो बनकर तैयार हुआ है मेरा।